जी नाजरीन, जम्मू कश्मीर से बड़ी खबर आ रही है, Omar Abdullah की सरकार का काफिला जो है वो बढ़ता जा रहा है। जी हाँ, चार जो एमएलए जिन्होंने कल नेशनल कॉन्फ्रेंस को सपोर्ट की थी और Omar Abdullah के चीफ मिनिस्टरशिप को सपोर्ट की थी, आज Aam Aadmi Party का जो लोन कैंडिडेट डोडा एमएलए डोडा महराज मलिक, जिसने गजय सिंह राणा जो बीजेपी के कैंडिडेट थे डोडा से, उनको चार हजार से भी ज्यादा वोटों से हराया था, तकरीबन चार हज़ार पाँच सौ अठतीस वोटों से गजय सिंह राणा को महराज मलिक जो डीडीसी कारा थे उन्होंने जो है वो हराया था इसको गजय सिंह राणा को बीजेपी के। आज Aam Aadmi Party की तरफ से एलजी ऑफिस में फार्मर लेटर ऑफ सपोर्ट जो है वो Aam Aadmi Party ने सबमिट किया है और इस तरह से अब नेशनल कॉन्फ्रेंस का काफिला जो है वो साठ सीटों के करीब जो है वो पहुंच चुका है तकरीबन, यानी कि 59 सीट्स इस वक्त बीजेपी के पास, जो जो एनसी कांग्रेस अलायंस है उसके पास है और बीजेपी जो है वो सिर्फ उनतीस नंबर पर जो है वो सबमिट कर रह गई है। यानी कि मैं आपको पहले भी बता रहा था, जो आगे चलकर राज्यसभा की सीटों को लेकर जो वोटिंग होनी है उसमें जितने भी ज्यादा एमएलएज होंगे वो लोग जो है फिर वोट करेंगे और उसी के बिना पर जो है वो राज्यसभा की सीटें जो है वो डिसाइड होगी। मैं बता दूं कि जो ये जो ये काफिला जो बढ़ रहा है उसमें पीडीपी ने भी जो है वो अनकंडीशनल सपोर्ट जो है वो ऑफर की है नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट को। अगर अब दो कैंडिडेट कोई बाहर रह रहे हैं, वो दो कैंडिडेट है अवामी इत्तेहाद पार्टी के जो भाई है खुर्शीद खुर्शीद शेख जिसको कहते हैं, जो इंजीनियर रशीद के जो भाई हैं वो जो है बाहर हैं, जो एम एल ए लंगेट जीत कर आए हैं और उसके अलावा सजाद गनी लोन जो है जो हंदवाड़ा से जीते हैं, यही दो लोग जो है अभी बाहर है बीजेपी के अलावा। यानी कि कुल मिलाकर अगर हम देखें जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो गवर्नमेंट यहाँ बनने जा रही वो एक स्ट्रांग गवर्नमेंट बनने जा रही है और साथ में जब ये सारे लोग, क्योंकि हर एक का जो एजेंडा है इस वक्त वो ये है कि जम्मू कश्मीर में जो है स्टेट को किसी तरह से रिस्टोर किया जाए और जितने ये एक साथ होंगे और जितना नंबर होगा उतना ही जो है वो ज़्यादा पॉलिटिकल प्रेशर पड़ेगा न्यू दिल्ली पर कि वो यहाँ पर स्टेट को जो है रिस्टोर करे। अभी ये देखना होगा कि क्या जब नेशनल कॉन्फ्रेंस गवर्नमेंट जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर, रिस्टोरेशन को लेकर रेजोल्यूशन पास करेगी, क्या बीजेपी भी जो है उस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करेगी कि नहीं करेगी, वो आइंदा आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन सबसे पहले Omar Abdullah की गवर्नमेंट जब बनेगी, Omar Abdullah ने ये बात वाज़ेह की है कि जो सबसे पहला रेजोल्यूशन जो पास किया जाएगा कैबिनेट में, वो रेजोल्यूशन जो है वो रिस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड जो है जम्मू कश्मीर को लेकर है। क्या उसके बाद वो रेजोल्यूशन जम्मू कश्मीर की असेंबली में ले जाया जाएगा जहां पर बीजेपी भी जो है वो शामिल होगी, और क्या ये देखना अब है कि आया जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की कैबिनेट उस रेजोल्यूशन को पास करती है, जब वो असेंबली में आएगा, जम्मू कश्मीर असेंबली में, क्या बीजेपी को भी, बीजेपी भी उसको सपोर्ट करेगी? क्या 90 के 90 मेंबर्स जो है वो स्टेटहुड जो डिमांड करते हैं, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा में ये था कि जो स्टेट है उसको रिस्टोर किया जाएगा। अब ये देखना होगा कि जब वो रेजोल्यूशन आता है उसको क्या बीजेपी सपोर्ट करती है कि नहीं करती। लेकिन अभी की यही खबर है कि आम आदमी के पार्टी के जो एमएलए डोडा है मेराज मलिक, उन्होंने ऑफिशियली जो है वो उनकी पार्टी ने एलजी को Omar Abdullah की चीफ मिनिस्टरशिप को लेकर लेटर ऑफ सपोर्ट जो है वो हैंड ओवर किया है। हमारी जम्मू कश्मीर के इलेक्शन के बाद का जो दंगल है उस पर आगे और नजर रहेगी, आप हमारे साथ बने रहिए।